नमस्कार, आप सभी को मेरी YouTube channel my kitchen recipe में स्वागत है। थंबनेल और टाइटल देखकर आप सबको पता चल ही गया होगा कि आज मैं क्या रेसिपी आप सबके साथ शेयर करूँगी। मैं आज शेयर करूँगी mushroom recipe. mushroom खाना लगभग छोटे बड़े सभी को पसंद है और पसंद क्यों ना होगा, ये mushroom ज़्यादा मिलता कहाँ है। वैसे तो mushroom खाने को अगर मिल जाए तो मांस, मछली, अंडे सभी भूल जाएंगे। तो चलिए mushroom बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पे 300 ग्राम mushroom लिए हैं, तो इसका मिट्टी तो हटाना पड़ेगा, इसमें मिट्टी लगे हुए हैं। तो इसे क्या करना है, 10 मिनट तक पानी में भिगो लेंगे ताकि इसका मिट्टी अच्छी तरह से धुल जाए। 10 मिनट हो गए हैं, एक बड़े बर्तन में पानी लेंगे, सारी mushroom को इसमें डाल देंगे और एक एक करके अपने हाथों से मसल मसल के धो लेंगे।
इस तरह से मसल के धोइएगा जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। देखिए सारे mushroom को मैंने मसल लिए हैं और पानी का कलर भी चेंज हो गई है।
और एक बार इसे साफ पानी से धो लेंगे ताकि इसका बचे हुई मिट्टी भी धुल सके।
इस mushroom के अलावा मैं दूसरी और एक mushroom recipe आप सभी के साथ शेयर किए थे। अगर आप उस रेसिपी को देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखिए, आपको खुद ब खुद दिख जाएगा।
देखिए mushroom का कलर कितना चेंज और साफ़ हो गए हैं। अब इसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। देखिए इस तरह से करना है। देखिए सारे mushroom को मैंने कट कर लिए हैं। अब इसके मसाले रेडी कर लेती हूँ। तो इसके लिए एक बाउल में लेंगे एक चुटकी जीरा, एक चम्मच राई, दो हरी मिर्ची, आधा टमाटर, एक प्याज, एक इंच की टुकड़ी अदरक, चार लहसुन की फली। सभी चीज़ों को हम पेस्ट बना लेंगे। देखिए पेस्ट कर लिए और हमारे सारी चीज़ें तैयार है।
मैंने यहाँ पे लिए हैं मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी और जीरा पाउडर, साथ में स्वाद अनुसार नमक, सरसों का तेल।
तो अब हम mushroom को कुक करेंगे। कुक करने के लिए एक कढ़ाई में चार टेबल स्पून सरसों का तेल डाल दिए हैं। इसके साथ एक चुटकी जीरा और दो सूखी मिर्ची डाल दिए हैं। अब इसमें डाल देंगे mushroom, इसे फ्राई कर लेंगे।
ये mushroom प्राकृतिक है, ये चाश नहीं होते, इसीलिए ये testy होते हैं खाने में।
mushroom फ्राई करते समय नमक मत डालिएगा, वरना ज़्यादा पानी mushroom से निकल आएंगे।
वैसे भी देखिए mushroom से कितने पानी निकल आए हैं।
mushroom का पानी सूख जाने तक इसे फ्राई कर लेना है। देखिए सारे पानी सूख गए हैं, अब इसे निकालेंगे।
अब इसी कढ़ाई में एक चम्मच तेल डाल देंगे और एक तेज़पत्ता। पहले जो पेस्ट मैंने बना के रखी थी उसे डाल देंगे। एक से दो मिनट तक भून लेंगे। अब इसमें डालेंगे हल्दी, जीरा, धनिया और मिर्ची पाउडर। मिर्ची आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके साथ हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। जब तक मसाले का कलर चेंज नहीं हो जाते हैं, तब तक हम इसे भून लेंगे।
देखिए मसाले का कलर चेंज हो गए हैं और मसाले से तेल भी अलग हो गए हैं।
देखिए सारे मसाले मैंने भून लिए हैं। अब इसमें डालेंगे फ्राई की हुई mushroom. मसाले के साथ mushroom को मिला लेंगे।
ये mushroom इतना स्वादिष्ट होता है कि थोड़ा सा पानी और नमक देकर उबाल कर खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। इसे तो मसाले के साथ बना रही हूँ, तो सोचिए ये कितना अच्छा लगेगा खाने में, फ्लेवरफुल। अब एक गिलास पानी डाल देंगे और इसे एक मिनट तक मिला लेंगे। ग्रेवी अपने हिसाब से बनाएं जैसे आपको खाना है। mushroom मुझे और मेरी फैमिली को भी बहुत पसंद है। बस हमारा mushroom का रेसिपी बनके तैयार हो गए हैं। अब इसे कढ़ाई से निकाल लेंगे। देखिए हमारे mushroom कितने मसालेदार बने हैं। आज की ये mushroom recipe आप सबको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलता है किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए my kitchen recipe के साथ जुड़े रहिए।